वीडियो सुरू करने से पहले हम इसको टेस्ट करके देख लेते हैं तो यहां से मैं ओन कर लेता हूं इसको अब देखिए ट्रेंच चलेगा अब यह तो पत्थर की तरह कड़ा है साइद दोस्तों इसका लूज कनेक्शन हो गया है तो इस अब यार इतना जोर से करण्ट यार यहां पर मैंने 220 बोल्ट देकर उसको टच कर लिया तो टेस्टर से देखिए दोस्तों इसमें बहुत हाई वोल्ट है मतलब 220 वोल्ट है यह जानलेब अभी हो सकता है तो आप गलती मत कीजिएगा मैं तो अभी पापड बनते बनते बचा हूं तो मेरा थोड़ा सा मतलब लग था तो इसलिए मैं अच्छा से यह जो है बच गया इससे नहीं तो अभी कुछ भी हो सकता था तो फ्रेंट्स अभी मैं उसको चला कर फिर से आपको दिखाओंगा तो ओन करते हैं फिर से तो अभी यह चलेगा बिल्कुल तो कोई दिकत की नहीं दिकत की बात नहीं है यहाँ पर अभी on कर लेते हैं इसको हमें तो on कर लेते हैं दोस्तों तो one two three ये अभी भी नहीं चला यार क्या दिक्कते मैं समझ मिने पा रहा हूँ यार ये तो वायर ही अलग हो गया है तब से मैं पागल बन रहा था तो दोस्तों आपको तो पता ही लग गया होगा कि ये सब देखे कि आज हम क्या बनाने वाले हैं तो आज हम जो वैक 7 का जो हमारा 220 वोल्ड से उसको हम अपग्रेड कर रहे थे वो सब आज हम इसको बनाएंगे तो हमने पिछले वीडियो में जो की 1000 साल पहले आया था उस वीडियो में हमने उसको पेंट किया था तो ये काफी मतलब पहले बनाया था इस जो लोकोमोटीव था तो उसका जो मेजर कंपोनेट हम ही जहां पर इस्तमाल करने वाले हैं यहां पर उसका 9 बोल्ट एक एमपियर का ट्रांसफर्मार जिन लोगों को इलेक्टिकल के बारे में ज्यादा पता नहीं है मैं उसको मैं उनको बता देता हूं कि यह जो है मतलब बोल्टेज को स्टेप डाउन करने के लिए इस्तमाल करते हैं यह वाला जो मोटा वाला वायर है उसका primary winding है और दूसरी तरब जो पतला वाला वायर है उसका secondary winding है तो अब सबसे उसका main component है यह है full wave rectifier तो दोस्तों यहीं जो है हमारा traction motor को power देगा तो इसको हम use करेंगे और यहां पर मैं दो traction motor का use करूंगा जो की normal वाला motor है तो इसके साथ हम जो transformer का secondary winding है उसको connect करेंगे और दूसरी तरब जो wire निकले है उनी से हमें output निकल जाएंगे तो इसका कोई भी यहां पर जो circuit diagram है मैं यहां पर देखके आपको bore नहीं करने वाला अलग से मैं यहां पर circuit diagram description में दे दूँगा अगर आपको यह बनाना है तो आप वहां से देख सकते हैं तो यहां पर कोई भी यहां पर bore करने की में ज़रुरत नहीं है आप वहां बहां जाकर देखकर इसको बना सकते हैं आज सिर्फ इस वीडियो में टेस्टिंग करूँगा और थोड़ा बहुत आपको जानकर ही दूँगा क्योंकि बहुत दिन हो गए हैं मैं वीडियो नहीं ला पा रहा था क्या कर रहा था दूसरे चनल पर वेस्ट था तो इसलिए यहां पर कुछ भी नहीं हो पा रहा था आपको सुनकर हशी आ रही होगी कि बहुत वीजी धा में दूसरे चनल पर तो यह रहा हमारा transformer जो की लोको के body के अंदर set हो गया है तो इसी प्रकार से बीच में हमें transformer को लगाना होगा जो की real वाले locomotive में भी होता है थोड़ा सा नीचे की तरब होता है अब यहां पर हमारा जो converter है मतलब bridge rectifier है वो rectifier को stride में रखेंगे और यहां पर मैंने एक LED भी लगाया है जिसे की यह glow करेगा जब यह work करेगा तो इसमें थोड़ा सा और protection की भी ज़रुरत होगी तो यहां पर हम fuse का भी इस्तमाल करेंगे क्योंकि हमें इसमें OHE के मदद से इसमें line देने वाले हैं अगर कहीं भी लोकों का body अगर charge हो जाए तो यहां पर fuse जो है मदद करेगा उसको सही करने में तो जैसे की मैंने बोला कि उसके साथ हम transformer का secondary wire को connect करेंगे तो इस प्रकार से हम connect करेंगे तो यह देखिए दोस्तों यहां पर मैंने PVC का जो बोगी है वो यूच किया है तो यह थोड़ा सा अलग type का बोगी है अब दोस्तों यहां पर सारा connection हो चुके हैं आपको अगर उसका block diagram या फिर पूरा detail में diagram चाहिए तो मुझे बोलिए मैं description में उसका link जो है आपको दे दूँगा और यह जो मोटा वाला wire है यह page में जाएगा जो कि pentograph के साथ connect होगा और नीचे वाला जाएगा ground में तो यह वीडियो आप देख सकते हैं कैसे हम track से line ले सकते हैं मतलब negative line जिससे कि यह काम करता है तो यहाँ पर मैंने control unit भी लगाया है जिसमें dp dt switch और यहाँ पर एक potentiometer लगा हुआ है जिससे कि हम speed को control कर सकते हैं तो हमारा wiring complete है अब हम pentograph को connect करेंगे उस मोटे वाले page line से जो कि हमारा ohe से locomotive के अंदर power को लेगा और track simulator में वो जाएगे तो यह सब बनाने के बाद दोस्तों अब हम test करेंगे उसको तो test कर लेते हैं उसको देखिये दोस्तों तो यहाँ पर मैंने सारा setup ready कर लिया है जिससे कि हम पहले करते थे उसी तरह से हमारा जो पुराना वाला मतलब हमारा जो track है वो यहाँ पर रख दिया है मैंने और OHE के जो wire है वो यहाँ पर GI wire के इस्तमाल किया है और यहाँ पर 220 volt डायरेक्ट यहाँ पर वो नीचे के line में जो neutral है और उपर में page मैंने दे दिया है तो इस wire के मदद से यहाँ पर connect होगा सब और यहाँ पर मैं आपको voltage भी check करके दिखा दूँगा मतलब tester से जैसे कि मैंने पहले बोला था तो कि जैसे कि मैं यहाँ पर use करेंगे उसको तो यहाँ पर own करके मैं आपको tester के मतलब से दिखा दूँगा तो यहीं से own करने से हमारा जो locomotive है वो work करेगा अगर आप उसको दूसरे direction या फिर पीछी मतलब reverse forward में चलाएंगे तो यहाँ पर local के अंदर एक dvdT switch लगा है जहां से उसको हम direction change करवा सकते हैं तो आपको science से पता लग गया होगा अगर दोस्तों यह आपको बनाना है तो ज्यादा जानकारी हो तब ही बनाए नहीं तो बिल्कुल भी ना बनाए नहीं तो जैसे कि वीडियो के सुरवाद में मेरा पापड बनते बनते बचा उसी तरह आपके साथ भी हो सकता है तो मैं को model locomotive आप उसको चला सकते हैं OEG के मदद से तो साथ से आपको मेरा बात समझ में आ गया होगा तो देखिए काफी अच्छे से यह जो है लोको वर्क कर रहा है OEG के मदद से अगर दोस्तों थोड़ा भी हाथ यहाँ पर लगा वायर के उपर तो बहुत रिस्क है इसलिए मैं आपको यह सब पहले में वीडियो में बता दिया हूँ तो इस बात का आप ध्यान में रखिएगा तो यहाँ पर देख लीजिए कैसे यह वर्क कर रहा है अभी दोस्तों आगे इस चैनल में और भी बहुत सारे वीडियो आने वाले हैं जो की HO scale के उपर होंगे तब दोस्तो के साथ इस वीडियो को share करें जो कि इस प्रकार के वीडियो देखना पसंद करते हैं या फिर इस तरह के चीजें बनाते हैं तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही मिलते हैं इसी तरह के एक इंट्रेस्टिंग वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद